है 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 आपको क्या हुआ कि अ मैं चुछ कि अ अ अस्सलाम अलीकुम अरबाद जाओ सब खेरियत कि उसनी यहां दे रोजोष के जिन्दगी के मामला से परिशान हो जुखाऊंगे कि चलिए आपका ध्यांटिक करता हूं कि चलिये भई कि अब अब कि अब मेरे ताजवाले मेरी लाज रख ले नहीं मेरा तेरे सिवा मेरे बाबा मेरे ताजवाले मेरी लाज रख ले नहीं मेरा तेरे सिवा मेरे बाबा नहीं मेरा तेरे सिवा मेरे बाबा भाई आपने हाँ पर क्यों लाया भाई अलिया लिल्ला की गुपतोगु से दिल का दंग निकल जाता है जी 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 भाई बाबा साथ के खांदन का तालूप कहा है बाबा उदूर के खांदन के लोग मदरा से सफर करके कामती आए आपके खांदन में पूचे-उचे फाउदी अफ्तरों की कड़ी मिलती है जो बड़े-बड़े पदो पर कायम थे जी जी भाई कोई मशूर वाक्य बाव सर्कार का लुपेशाया ओ आपको एक वाक्या बताता हूँ जी बताये जो लोग अल्य आल्ला से दूर रहते हैं जय नाम जफर-ई-खान जो पुलिस विवाद में अप अल्य आल्द दूर रहते थे जी आपको एक दिन डाकू को पकड़ने का हुक्म हुआ जो कातिल थे तो आप घबरा गए परिशान हो गए इत्टेफाक से घर से निकले तो आपको रस्ते में बावजूर से मुलाकात हो गई तो सरकार ताजुल उल्या ने उनको देखते से फर्मा दिया तू आ गया न हमारे पास जा तुझे अपक कुछ नहीं होता सुखान अल्ला तो जनाब इक्दम शर्मिंदा हो गए अपनी मुहिम के लिए निकल गए माशलें को मुहिम में काम्या भी मिली और पद में तरक्क्य हुई और इनाम में तलवा राकाई